नमस्कार जेहिंद जिसमें कहा गया है कि Age per Income Tax Act 1961 It is mandatory for all pain holders who don't fall under the exempt category to link their pain with others before 31st March 2023 यानि जिनको Income Tax Act 1961 में exemption है उसके अलावा सभी sellerate और pension दारकों को 31 मार्च 2023 से पहले पहले अपने pain card को अधार card के साथ link करना है या फिर अपने pain card के साथ में अधार number को link करना है From 1st April 23 The unlinked pain sale become inoperative What is mandatory is necessary Don't delay link it today 1 April 2023 से जिनके pain card के साथ में अधार number link नहीं होगा वो pain card inoperative यानि बंद कर दिया जाएगा कि आप advertisement को भी देख लें जिसमें भी यही बात लिखी हुई है कि last date आपकी 31 मार्च 2023 है इस rule को follow करते हुए जिनके भी pain और अधार में यदि नाम मिश्मेच है या कुछ गड़बड है तो वो अपना नाम correct करवा के 31 मार्च 2023 से पहले पहले अपने pain card के साथ अधार नमबर को लिंक कर ले pain can be linked with a valid अधार on यहाँ पे website का address भी दियावा है www.incometax.gov.in after paying a fees of rupees 1000 present समय में जो fees चल रही है वो 1000 रुपे चल रही है यदि आप 31 मार्च 2023 तक लिंक नहीं करवाते हो तो आपको additional penalty payment करनी पढ़ सकती है साथियों इसके ओपर आपको यदि कोई doubt है कोई क्यूरी है तो आप income tax इंडिया के डिपार्टमेंट के टोल किरी नमबर 1800-103-0025 और 1800-419-0025 पे संपख करके complete जानकारी ले सकते हैं लेकिन किसी भी हालत में अपने पेन को आदार के साथ 31 मार्स 2023 से पहले पहले जरूर लिंक करवा ले नहीं तो दूइदाई बढ़ सकती है इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो को ज़्यादे से ज़द लाइक करें और सभी accelerated और pensioner के साथ में share जरूर करें ताकि जिदी जानकरी का उनको अबाव के करण पता नहीं चल पाया है तो इस वीडियो के मादेम से उनको पता चले और वो भी अपना पेन आदार के साथ लिंक कर ले जै हिंद जै बारत वद्ने मातरम